अच्छा आप student life में हो। कहीं कहीं किसी ख्लास में हर जहकर आपको frustration मिलती होगी। मिलती है फ्रस्टेशन। मेरा साथ आती है आपको जीवन में। क्यार मेरा मर्स इस class मेरा मर्स अच्छे नहीं आया। मेरा सा क्या होती है। मैं बताता हूं। मैं ज्यादा अत्ता ही और को उधरन नहीं दूंगा आपको मेरे घर के उधरन दूंगा आपको माई सिस्टर इन लो कि 2011 में सेकंड ग्रेड एक्जाम अटेंट किया था से रह गए थे निराशा लगी खुब पड़े की हतास हुए फिर वापिस दुका आया दूबरा पड़िया कोई बात नहीं दूबरा पड़िया 2012 में अगें थार्ड गेर का एक्जाम दिया मेरी वाइफ ने उन्होंने दोनोंने साथ ने दिया सब्सक्णतन सेलेक्टेट पड़े के में कीशाज परते हैं, मैं डंड़। कि इसका सेलेक्शन हो गया और मेरा निया और दोनों बाने थी। फिर भी उहां हतासा सब भुर गया। उहां निरास उदास हो गया। फिर भी उन्होंने सब्सक्राइब कोई बात ही। आगया आपड़े करो हो सकते हैं बगवान आपके लिए अच्छा किया। अगें आपके जीट्धा सब्सक्राइब करें। फिर फिर समझाै कि नहीं हो सकता है तुमार यॉटे कोई बैर हो सब्सक्राइब करो है। पिर पांच नंबर सीरेंगें, निलाशार हथा साच किया होतीता है। देखी है, मैंने देखी अपने ग़र में, फिर उन्होंने वापीश Ryan रोते थे कमरे में वेटी के हैं, यामे मिरे लिए क्या हो रहा है। इतने exam अटन करें हर बार एक नमर नमर से रहें हैं, what is this? फिर वापी समझाया है? कोई बात नहीं, हो सकता है भगवान आपके लिए अच्छा सोचा है, लेकिन अगर आप मेनद करेंगे ना, तभी भगवान आपके लिए अच्छा करेंगे, अगर आप ने मेनद यहां से छोड़ दी, तो भगवान आपके लिए कभी अच्छा ने, ए जो अपनी खुद की मदद करता है, भगवान कभी आपको आके नहीं दे देंगे, यह लिजी, यह उमार रेंगे, मेनद तो आपको करनी पड़ेगी, लेकिन हां, वो मेनद का जपल देंगे ना, कब ऐसा देंगे, यह चप पर फाड़ के देंगे, 2017, 1st grade, गिंदी की वेकंस और 2 साल उन्हें ने क्या संगर्स किया पता आपको, इस 1st grade की वेकंसी उससे पहले उन्हें अपने आपको कमरे में बंद कर लिया, और एक चार्ड बनाया पड़े ही का, मैंने खुद में देखा, कितने टेम क्या पढ़ना है, किस वक्या पढ़ना है, 2-3 बार में वापे उ कमरे में जाके फड़े करने लग जाता है, मेरो को थोड़ा ओड फील होता था यार, वोट इस नो गुद यार, फिर में सोस्ता है यार, फोसक्ता है किया, उन्हें लिए कैसी गुज़री ही, दो बार मेरे गर पर प्रोग्राम हुए, उनका पुरा परिवाना है वो नहीं आ होते हैं, प्रोग्राम में पासकते हैं, प्रोग्राम में नहीं पासकते हैं, प्रोग्राम में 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 पासकते हैं, प्रोग् तो आपको कुछन कुछ sacrifice तो करना पड़ेगा, without sacrifice you can't do nothing. And now she is 32 age, she has completed her PhD, Hindi, in Hindi. And he wrote a book, famous poet, अर्ये आपने नाम सुना होगा, उसके उपर उन्होने एक book भी लिखी, जो लेटर अभी published होने रही है. देखिए, अगर 2011 में वो निरास हो जाते, 2012 में हतास हो जाते, 2013 में, 2014 में, तो क्या, वो 1st grade में select हो पाते? Tell me, हो पाते क्या? नहीं हो पाते. वो PhD कर पाते? नहीं, वो किसी point के ओपर book लिख पाते. तो हतासा और निरासा जियून में आपके हजारों आएगी. लेकिन आपको उन हतासा और निरासाओं को आपको पार करना होगा.